जोहार नमस्कार, मैं इस वक्त हटिया विधानसभा क्षेत्र में हूं और जेएलकेएम पार्टी के प्रत्याशी Ayub Ali जी हैं और ये मुस्लिम समुदाय के एक कद्दावर नेता माने जाते हैं। तो इनसे हम जानने का प्रयास करेंगे इनके राजनीति में आना कैसे हुआ, पहले किस फील्ड में थे और राजनीति को ये आगे किस हद तक जाने का प्रयास करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे। Ayub Ali जी नमस्कार।
सबसे पहले तमाम झारखंड वासियों को मेरा झारखंडी जोहार।
आपका राजनीति में आना कैसे हुआ?
दादा देखिए तो मेरा जो फैमिली है, बैकग्राउंड है, वो बहुत काफ़ी पहले से राजनीति से ही जुड़ा हुआ है। मेरे जो फादर थे जनाब अमानत अली जी, वो दो बार एमएलसी रह चुके हैं कांग्रेस से, बिहार के टाइम, बिहार सरकार टाइम में।
अच्छा। हाँ हाँ।
और हम लोगों का जो बेस है वो है मोमिन कॉन्फ्रेंस।
हम्म
पूरे इंडिया का लेवल का ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, ऑल इंडिया मोमिन कॉन्फ्रेंस।
हम्म।
और जब से मैंने होश संभाला है, मैं मोमिन कॉन्फ्रेंस के लोगों के साथ बैठ रहा हूँ, उठ रहा हूँ, मतलब घर के चीज़ से तो ये चीज़ देख रहा हूँ मैं।
हम्म।
2011 में मैं झारखंड प्रदेश यूथ मोमिन कॉन्फ्रेंस का प्रदेश अध्यक्ष बना और 2019 में मैं all India youth Momin conference के सदस्य बन गया।
हम्म। हम्म।
और अभी पिछले दो साल से मैं all India youth Momin conference का राष्ट्रीय महासचिव हूँ।
हम्म। और वर्तमान में?
वर्तमान में मैं हटिया का उम्मीदवार हूँ, सबसे बड़ी चीज़। और मोमिन कॉन्फ्रेंस अगर देखा जाए तो फिर मैं वही राष्ट्रीय महासचिव हूँ।
हम्म। हम्म। अच्छा, टिकट के लिए कितना पापड़ बेलना पड़ा आपको?
दादा देखिए, टिकट के लिए बहुत ज़्यादा पापड़ बेलने की जरूरत नहीं पड़ा, because जो हमारे जो सुप्रीमो हैं टाइगर जयराम जी, सबसे पहले मैं उनका भी धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे उस विधानसभा के लिए चुना है।
हम्म।
वो समझते हैं कि मुस्लिमों का भी एक हक है, एक हिस्सेदारी है झारखंड में, इस बात को वो काफ़ी अच्छी तरह समझते हैं वो।
हम्म। हम्म।
और इस बार उन्होंने करीब सात मुस्लिमों को भी टिकट भी दिया है उन्होंने।
हम्म। रिजवान जी आपका मुस्लिम का भी कद्दावर नेता भी माना जाता
जी, वो काफ़ी कद्दावर नेता होते हैं, वो काफ़ी कद्दावर नेता हैं और उन्होंने समझा है इस चीज़ को कि कांग्रेस और बीजेपी हो गए या फिर और भी जितने हैं, वो सारे हमेशा मुसलमानों को वोट बैंक ही मानते आई हैं।
है। हम्म। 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 हम्म।
इस चीज़ को टाइगर जयराम जी ने समझा है, इसलिए बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी।
हम्म। हम्म। कल आप लोग का प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मैनिफेस्टो भी जारी किया गया, तो सिक्सटी सेवन सिक्सटी नाइन ऐसे मैनिफेस्टो है।
जी।
क्या आप लोग चुनाव जीतने के बाद इत, इतना मैनिफेस्टो में आप लोग का काम कर पाइएगा, लग रहा है?
दादा देखिए, अभी जो आप देख रहे हैं जेएलकेएम को, ठीक है, अभी तो हम लोग किसी पोस्ट पर नहीं है।
हम्म। हम्म।
अगर ये देखा जाए तो सरकार में हम तो है नहीं अभी, लेकिन फिर भी झारखंड के हक के लिए, अधिकार के लिए लड़ाई तो जारी है, लड़ाई चल रही है।
हम्म। नहीं। हम्म। हम्म।
तो आप ये समझ लीजिए ना कि जब हम सरकार में नहीं है और ये हक लड़ाई के काम चल रहा है, तो जाहिर सी बात जब हम सरकार में आएंगे तो क्या होगा।
हम्म।
तो कोशिश तो यही रहेगा कि जितना भी पॉइंट उसमें दिया गया है वो सारा पॉइंट सोच समझ के दिया गया है।
हम्म। हम्म।
और हम लोगों का एकदम पूरा कोशिश रहेगा कि उन सब पे काम हो, क्योंकि हम लोग लड़ ही रहे हैं झारखंड के
हम्म। हम्म। ऐसे ही बताइए, अभी जेएलकेएम पार्टी के जितने भी यूट्यूबर होगा या फिर जो भी jairam mahto को दिखाता है उसको धमकी मिलता है, क्या आपको भी हटिया विधानसभा में किसी प्रकार कोई धमकी आया कि यहाँ से चुनाव मत लड़ो?
दादा अभी तक मुझे तो धमकी नहीं आया है, लेकिन उम्मीद है इस चीज़ का।
हम्म। हम्म।
और बात बाकी देखिए, अब जलबलाहट जो होता है, ठीक है, वो दूसरे अन्य पार्टियों में तो रहेगा ही रहेगा, क्योंकि जयराम दादा ने अपना जो और जेएलकेएम पार्टी ने अपना जो जगह बनाया झारखंड में, बहुत ही कम समय में बनाया, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
और आज ऐसा है कि बच्चे बच्चे की ज़बान पे <coughs> आपका जेएलकेएम पार्टी का नाम है, तो भाई कुछ लोगों को खराब तो लगेगा ही।
हम्म। हम्म। कल देखिए डुमरी में tiger jairam mahto को रोका गया झारखंड मुक्ति मोर्चा के द्वारा।
जी।
क्या झारखंड मुक्ति मोर्चा वहाँ डर रहे हैं क्या jairam mahto जीतेंगे बोल के वहाँ जाने का घुसने नहीं दिया जा रहा है?
दादा डर तो, डर का माहौल जो है वो पूरे झारखंड में बना हुआ है।
हम्म। हम्म।
और अगर डर नहीं रहता, उनको अगर इतना ही अपने ऊपर ये है विश्वास है, तो फिर ये तो आपका हरकत होना ही नहीं था।
हम्म। हम्म।
वो डर रहे हैं, उनका जो डर है वो उनके चेहरे पे दिख रहा है साफ साफ कि जयराम दादा का जो भी है आज के डेट में कितना उनका बहुत ज़्यादा नाम हो गया है, ठीक है। और जितने भी जेएलकेएम के जितने भी कद्दावर नेता हैं और जितने भी उम्मीदवार हैं वो सभी अपने क्षेत्र में काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, उनको काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। तो कुछ लोगों को इससे हालत ख़राब हो रहा था, तो ये सब हरकत तो हो गई होगा।
हटिया विधानसभा में टाइगर ने मुस्लिम कैंडिडेट कैंडिडेट दे के
जी।
क्या बीजेपी या कांग्रेस को कोई नुकसान पहुंचने वाला है?
दादा नुकसान तो पूरे झारखंड में पहुंचेगा, ये तो निश्चित है।
हम्म। हम्म।
और बात रहा आपका
ना खाएंगे ना खाने देंगे
ना, मतलब कि हम ही बोल रहे हैं ना, हमारा उधर हम सबको खिलाएंगे,
हाँ। हम्म।
खुद नहीं खाएंगे बाकी सबको खिलाएंगे।
हम्म।
और बात रहा आपका हटिया क्षेत्र में मुसलमान को देने के बाद, तो दादा एक बात समझ लीजिए कि हटिया में करीब करीब 80 से नब्बे हजार आपका पॉपुलेशन जो है मुसलमान का है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कहीं ना कहीं मुसलमान का भी हक है कि वहां से खड़े हो।
हम्म।
अगर आने वाले 24 जो बीता हुआ 24 साल अगर आप देख लीजिएगा तो उन 24 सालों में आप एक बात समझ लीजिए कि वहाँ पे अभी पिछले ती, ये तीसरा बार है इनका आपका अजय नाथ सहदेव जी का, तो अजय नाथ सहदेव जी जीते नहीं, पिछले दो बार भी हारे वो, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर वो हारे हैं तो आप वहाँ कैंडिडेट चेंज क्यों नहीं करते हैं?
हम्म।
आप एक बार मुस्लिम को भी तो देके देखिए, वहां पे
हम्म।
हारेगा मुस्लिम, ठीक है, तो भी आपका ये समझिए कि अजय नाथ सहदेव भी तो हारे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या आप हंड्रेड परसेंट गारंटी दे सकते हैं कि अजय नाथ सहदेव जी जीतेंगे?
हम्म।
आप तो मुसलमान को मौका ही नहीं देना चाहते हैं, तो मुसलमान जीतेंगे कैसे?
हम्म। हम्म।
हमारे tiger jairam mahto जी जो हैं वो हम लोग को, मुस्लिम समुदाय को वो आगे बढ़ा रहे चाह रहे।
हम्म। क्या बीजेपी वाले मुस्लिम का को देखना नहीं चाहते हैं?
दादा ये तो पूरा इंडिया जानता था, ठीक है, कि वो जो खेल खेल रहे हैं वो धर्म का खेल खेलते हैं।
हम्म।
ये मैं नहीं कहता, ये सभी लोग कहते हैं कि वो जो खेल खेल रहे हैं ना वो धर्म का खेल।
हम्म। हम्म।
और एक बात बताना चाहूँगा कि बचपन से लेकर, मतलब कि मैंने जो इंजीनियरिंग तक की है, मेरे ज़्यादा जो दोस्त रहे हैं वो नॉन मुस्लिम रहे हैं और मैं सबका सम्मान करता हूँ और मेरे काफ़ी अच्छे दोस्त रहे हैं, वो लोग घर आना जाना था हम लोगों का, एक साथ एक टेबल पे बैठे खाना वगैरह खाना का था।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन 2014 के बाद झारखंड में बीजेपी ने बता दिया कि मुसलमान,
हम्म। हम्म।
उससे पहले हमें पता नहीं था क्या मुसलमान है, या फिर जो मेरे दोस्त हैं उन्हें नहीं पता था कि वो हिंदू हैं या फिर क्रिश्चियन है या फिर आदिवासी, उन्हें पता नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन 2014 का इलेक्शन के बाद सब समझ गए कि सब क्या क्या है, जैसे हमें पता चला कि हम मुसलमान तो धर्म का जो पार्ट है ना, ये वो लोग सिखाते हैं।
हम्म। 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 और कांग्रेस कैसे?
दादा देखिए, कांग्रेस भी कम नहीं है।
हम्म।
आप लेके चलिए, अभी आप 10 जून 2000 पिछले 10 जून को जो आपका यहाँ पे जो हंगामा हुआ था आपका मेन रोड में,
हाँ हाँ, गोली मार दिया गया था।
गोली मार दिया गया था।
हम्म।
तो उस में हमारे हम लोगों के तीन बच्चे शहीद हुए थे, उनको गोली लगा, वहीं पे गिरे, डेथ कर गए वो, ठीक है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो मैं ये आपसे मैं सवाल करना चाहता हूँ दादा इस चीज़ का कि ये जो चीज़ हुआ तो क्या जिन जो मरे उनको किसने मारा, क्या आज तक सरकार ने इस चीज़ पे ध्यान दिया है?
हम्म। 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 इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ ना, हम्म।
आज तक नहीं हुआ। इसके बावजूद जिसने जिसने वहां पे गोलियां चलाई, तो क्या सिर्फ मुसलमान थे वहां पे जिसने गोलियां चलाई?
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसा तो नहीं है।
नहीं।
वीडियो आया था तो साफ दिख रहा था कि मुसलमान ने मुसलमान जो है वो पथराव किया अपने बचाव के लिए, गोलियां उन्होंने नहीं चलाई, गोली कहाँ से चल रहा था ये वीडियो में दिख रहा था उस प्लस आप ये बताइए, आप जो तीन लोग मरे हैं उसके तो इन्वेस्टिगेशन आप किए नहीं, जरा से इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ किसने मारा क्यों मारा।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
उसके ऊपर से <coughs> आपने 200 से 300 मुसलमान के ऊपर एफआईआर कर दिया।
हम्म।
मतलब हम क्या है, हम सिर्फ रोटी है क्या कि बस सिखाते जाएंगे सिखाते जाएंगे, ढोल है क्या कि बसते जाए बसते जाए।
हम्म। हम्म।
सरकार को चीज सोचना चाहिए ना भाई, यहाँ जेएमएम की सरकार है, अगर वे इतने हम मुस्लिम हितैषी है तो वो उस चीज पे ध्यान देते, वो देते ना, तो वो उन्होंने क्यों नहीं किया?
हम्म। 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 हम्म।
तो मुसलमान नाराज है उनसे।
हम्म।
तो इस बार आप लोग बदलाव बदलाव चाहते हैं।
बदलाव चाहते हैं भाई, इस बार बदलाव आएगा और बदलाव काफी जरूरी है इस बार, क्योंकि देखिए ऐसा है ना, आज देखिएगा ना तो हमारा झारखंड जवान हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर 2000 में कोई बच्चा अगर पैदा हुआ होगा तो वो भी आज 24 साल का होगा, होगा ना।
हम्म। हम्म।
हमारा झारखंड भी 24 साल का हो गया, तो जवान तो झारखंड भी हो गया। लेकिन मैं ये देख रहा हूं, अगर झारखंड जवान हुआ है तो जब बचपन से लेकर अभी तक में उसमें क्या क्या बदलाव आई है।
हम्म।
अगर कोई अच्छा माँ बाप हो तो वो अपने बच्चे को कैसे पालता है?
हम्म।
वो चाहता है कि हर तरह का सुख सुविधा दे, हर तरह से उसको अच्छा बनाए, मतलब उसे एकदम एक नंबर का अव्वल जगह बनाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप बताइए, यहाँ के खनिज जो है चालीस प्रतिशत पूरे देश का खनिज जो है वो झारखंड से निकल रहा है।
हम्म।
जब चालीस परसेंट खनिज यहाँ से निकल रहा है तो फिर यहाँ के लोगों को रोजगार क्यों नहीं मिल रहा है?
हम्म।
लोगों को रोजगार मिलना चाहिए ना।
हम्म।
यहाँ पे आप ये देखिए ना, जितने गरीब है और गरीब होते चले जा रहे हैं, जितने अमीर है वो और अमीर होते चले जा रहे हैं। तो भाई आप झारखंड का उद्धार कर रहे हैं या उसे नीचे कर रहे हैं?
हम्म।
आप तो इसका जो स्तर और तो नीचे करते चले जा रहे हैं आप।
हम्म।
मतलब ये तो वही होगा ना कि झारखंड गरीब था, गरीब है, गरीब रहेगा।
तो एक सवाल है, अक्सर देखिए देखते होंगे आप लोग का जो कास्ट है, बोलता है कोई कि पढ़ा लिखा इन लोग कम करते हैं और आगे पढ़ क्यों नहीं पाते?
दादा देखिए, पढ़ना कौन नहीं चाहता, सबसे बड़ी बात समझिए कि पढ़ना कौन नहीं चाहता।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर पढ़ाई में देखिए, अगर देखिए मैं इंजीनियरिंग किया हुआ हूँ, ठीक है, हम मैं अपनी फैमिली बताता हूँ पहले, ठीक है।
हम्म। हम्म।
मैंने इंजीनियरिंग की, मेरी एक सिस्टर आपके वुमेंस कॉलेज के एचओडी रह चुकी है, मेरे दो भाई आपके स्कूल कॉलेज चला रहे हैं, मेरा एक भाई एसडीएम होकर रिटायर हुए हैं, ठीक है, मेरी एक बहन है जो आपके साइंटिस्ट है आज के डेट में, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो दादा हम भी तो मुस्लिम समाज के हैं, है ना।
हम्म। जागरूक जागरूक क्यों नहीं?
देखिए जागरूक जागरूक होने नहीं दिया जाता दादा, जागरूक आप होने देंगे तब तो।
हम्म।
आप यहाँ पे जो स्कूल का जो हालत है, ठीक है, आप चलिए आप मुस्लिम समुदाय की बात करें, हालांकि ये चीज़ जो है ना हर समुदाय में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है।
हम्म। हम्म।
यहाँ होता क्या है ना, मुस्लिमों को ऊपर उठा दिया जाता है हर चीज़ में, लेकिन ये चीज़ हर समुदाय में देखने को देखना देखा जाता होगा।
हम्म।
आप गांव चले जाइए, ठीक है, कोई भी ग्रामीण क्षेत्र चले जाइए, वहाँ के चाहे वो हिंदू समुदाय के हों, चाहे मुस्लिम समुदाय के, चाहे आदिवासी हो, चाहे जो भी समुदाय के हों, उनके लिए जो स्कूल की जो सुविधा वहाँ पे दी गई है सरकारी स्कूल की, तो क्या सरकारी स्कूल में अच्छे अच्छे शिक्षकों की नियुक्ति हुई है?
हम्म। हम्म। नहीं।
क्या सरकारी स्कूल का ये हाल है कि बच्चे वहां घुसेंगे तो उनका मन लगेगा पढ़ाई के लिए?
हम्म।
ये एक सोचने वाली बात है
अभी कोई सरकारी स्कूल का ग्राफ डाउन हो गया।
दादा। सरकारी स्कूल का सिर्फ ग्राफ डाउन नहीं हुआ है, पूरे शिक्षा का जो है ना ग्राफ पूरा डाउन हो चुका है झारखंड।
हम्म।
और शिक्षा का जो ग्राफ जो डाउन हुआ है, इसी वजह से बेरोजगारी का जो स्तर है वो बढ़ता चला जा रहा है।
हम्म। हम्म।
इस चीज पे ध्यान ही नहीं है।
हम्म।
सरकारी स्कूल खोल के क्यों रखा पता नहीं है, बस खुल गया है, टीचर है नहीं कोई पढ़ाने वाला वहाँ पे, स्कूल खंडर हुए चला जा रहा है, इसके अलावा और कुछ है नहीं वहाँ पे। तो भैया शिक्षा का स्तर बढ़ेगा कैसे? आप तो शुरू से ही जो बेसिक है वो आप कमजोर कर दे रहे किसी बच्चे का। इन किसी भी बच्चे का जो बेसिक होता है वो कहाँ से होता है, मजबूत होता है? शिक्षा से।
हम्म, अच्छा।
आप तो उसी को कमजोर कर दे रहे हैं। तो यहाँ के लिए मुस्लिम समुदाय का बात नहीं है, अब सभी समुदाय का जो शिक्षा है उसको आप नीचे स्तर में ला दिए हैं।
हम्म, हम्म। तो क्या लगता है आप लोग की सरकार जब अगर आती है तो इस शिक्षा पे आप लोग ध्यान देंगे?
दादा शिक्षा जो है ना वो बेसिक चीज़ें हमने आपको बताया अभी, और हम हम लोगों का जो है ना पहला प्रायोरिटी है, ठीक है, नींव को मजबूत करना।
हम्म,
चौबीस साल के जो जवान झारखंड है इसका नींव जो कमजोर किया गया है ना, हम लोग का सबसे पहला चीज़ है नींव को मजबूत करना।
हम्म,
नींव मजबूत करेंगे तो लोगों में आपका जो रोजगार लेने के लिए जो ये होता है इच्छा ना, वो बढ़ेगा।
हम्म,
बात रहा रोजगार का, तो यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि 40 प्रतिशत जो आपका खनिज पदार्थ जो निकलता है वो झारखंड से निकलता है, ठीक है।
हम्म।
तो नए नए कंपनीज, ठीक है, स्मॉल स्केल्स का जो डेवलपमेंट होता है वो हो गया, ये सब पे हम ध्यान देंगे,
हम्म।
ये सब पे, ताकि लोगों को, यहाँ के लोगों को रोजगार मिले।
हम्म।
लोग जो हैं, आप हम लोग का ये रहेगा कि अब अब कल मैं गया, गया हुआ था, आ, क्या नाम था वो, एक नगड़ी के अंदर एक गांव में गया था, वहाँ पे अच्छा खासा आबादी है, बहुत अच्छा आबादी है दादा।
हम्म,
वहाँ पे इतना आबादी होने के बाद भी अभी तक कच्चा रोड है।
हम्म।
नगड़ी शहर से कितना दूर है दादा?
ज़्यादा नहीं।
ज्यादा दूर नहीं है, लेकिन अंदर मतलब कि हम लोग अंदर गए थे, करीब पांच किलोमीटर अंदर गए, बाहर रोड से लेकर अंदर पांच किलोमीटर अंदर तक गया ना, तो पूरा रोड कच्चा था।
हम्म।
तो आपका डेवलपमेंट कहाँ हो रहा है? आप तो किसी चीज में डेवलप नहीं कर रहे हैं। अब अंदर घुस जाइए जरा, देखिएगा रात में लाइट नहीं है वहाँ पे।
यहाँ दादा मोदी और राहुल का न- अ, मतलब छाप पे नंबर वोट मिलता है, फूल और हाथ देख के देता है। आ, कैंडिडेट कौन खड़ा है नहीं उसको नहीं देखता।
दादा ये क्या है ना कि पहले का ये चीज हुआ करता था, और पहले जो कांग्रेस के या जहाँ बीजेपी में जो भी था उनका विचारधारा अलग था पहले।
हम्म,
मैंने अभी आपको बताया ना कि दो हज़ार चौदह में मुझे पता चला कि मैं मुसलमान हूँ, पता है मैंने आपको, तो मेरा ये बात आप समझ गए होंगे मैंने कहने का मतलब क्या है।
हम्म,
अब विचारधारा बदल गया, अब ये लोग मतलब जो भी है पार्टी है वो अब धर्म की राजनीति करते ज़्यादा, ठीक है। इंशा मतलब कि अब हम लोग कोशिश रहेगा कि धर्म की राजनीति हम लोग ना करें। कोशिश क्या जाता है, हम लोग तो अभी भी आपको टाइगर दादा तो दिखा दिए हैं कि हम लोग धर्म की राजनीति कर नहीं रहे, हम लोगों को मतलब है डेवलपमेंट से।
अब जो ये जो करते थे पहले जो के जो लोग थे तो उनका विचारधारा अलग था तो लोगों के और ये काफ़ी पुरानी है ये लोग तो सबके दिमाग में यही पता हुआ था। अब क्या तो पंजा या फिर कमल छाप वो भी बदलेगा अब।
हम्म,
अब कैची चलेगा?
हम्म। मतलब हटिया विधानसभा में इस बार कैंची चलेगा?
दादा कैची चलेगा।
आप जब गांव-गांव जा रहे हैं, मोहल्ले-मोहल्ले घूम रहे हैं, तो क्या सुनने को मिल रहा है?
दादा गांव-गांव घूमने के बाद मतलब ये तो अब अंदर से खुशी होता है जान के कि अगर हम लोग अकेले नहीं हैं जो बदलाव की मांग कर जितने भी ग्रामीण क्षेत्र वगैरह हैं जो ज़्यादा उत्पीड़ित हैं वो उन सारों को अब जो है ना बदलाव चाहिए, ये देखने को मिल रहा है।
हम्म, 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 हम्म,
और अब उनके पास एक तीसरा विकल्प है,
हम्म। तीसरा विकल्प कैंची सर।
क्या चीज़ है, अब सब पे चलेगा।
लास्ट में दादा हटिया विधानसभा की जनता का आप क्या कहना चाहेंगे?
दादा मेरा गुजारिश है हटिया की जनता से, ठीक है, कि वो अभी तो मैंने जो आपसे बात किया, ठीक है, तो मैंने बहुत कम ही डेवलप बात किया, मैं उनसे रूबरू होऊंगा तो आगे और भी बहुत सारे आपके प्रॉब्लम्स है जिस पे मैं बैठ के उनसे बात करना चाहूँगा और मैं चाहूँगा कि वो हम लोगों को झारखंड को बदलने का एक मौका दे।
हम्म, हम्म, हम्म,
कम से कम 24 साल का झारखंड है, आने वाला 24 साल में भी फिर झारखंड का यही हाल ना रहे।
हम्म,
अब इसमें बदलाव करें, इसलिए मैं गुजारिश करता हूँ लोगों से, अब हम लोग एक मौका दे ताकि हम लोग झारखंड में बदलाव कर सकें।
बहुत बहुत धन्यवाद दादा इतना समय देने के लिए।